Assalamualaikum रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करते हैं कि आप तो हम लोग ठीक ठाक होंगे, खैरियत से होंगे। आज की वीडियो में हम सऊदी अरब की कुछ बड़ी और इंपॉर्टेंट जो अपडेट आ रही है वो आप लोगों के साथ शेयर करने वाले हैं। अगर आप सऊदी अरब में रहते हैं, सऊदी अरब के हालात वाक़यात से वाकिफ़ रहना चाहते हैं तो इस वीडियो को आप शुरू से लेकर आखिर तक जरूर देखें, क्योंकि ये वीडियो आप लोगों के लिए काफ़ी ज़्यादा बड़ी और इम्पोर्टेंट होने वाली है। दोस्तों पहली अपडेट ये है कि सऊदी पब्लिक प्रोसिक्यूशन ने ऐसे लोगों के लिए वार्निंग जारी की है जो दूसरों का पर्सनल डाटा अपने फ़ायदे के लिए पब्लिक करते हैं या फिर उसको नुकसान पहुंचाने के लिए उसका जो डाटा है वो शेयर करते हैं या फिर पब्लिक करते हैं। यानी यहाँ पर कहा यह गया है कि किसी की भी पर्सनल जानकारी है, पर्सनल डाटा है, आप उसको अपने फ़ायदे के लिए दूसरों के साथ पब्लिक करते हैं या उसको शेयर करते हैं या उसको नुकसान पहुंचाने के लिए उसको आप शेयर कर रहे हैं, पब्लिक कर रहे हैं, तो ऐसी सूरत में आपके ख़िलाफ़ कानूनी कार्रवाई की जाएगी और आपके ऊपर दो साल जेल और तीन मिलियन रियाल का जो जुर्माना है वो लगाया जाएगा। तो आप लोग इस चीज़ का ख्याल ज़रूर रखें, क्योंकि सऊदी अरब के अंदर कानून जो है वो काफ़ी ज़्यादा सख्त है। इसके साथ दोस्तों अगली अपडेट ये है कि सऊदी अरब ने नया सर्कुलर जारी करते हुए सऊदी अरब में एंट्री लेने वाले यात्रियों के लिए नया नियम लागू कर दिया है। नए सर्कुलर में चौदह दिन का अनिवार्य क्वारंटाइन फिर से चालू किया गया है। अपडेट के मुताबिक बताया यह गया है कि सऊदी अरब की प्रेस एजेंसी ने जानकारी देते हुए बताया है कि जिन देशों पर सऊदी गवर्नमेंट ने पाबंदी लगा रखी है उन देशों से जो लोग आएंगे उनको चौदह दिन का क्वारंटाइन करके आना होगा। यानी कि यहाँ पर बताया यह गया है कि तुर्की और लेबनान जैसे देशों पर अभी अभी भी पाबंदी जो है वो बरकरार है। इन देशों से जो लोग सऊदी अरबिया आते हैं उनको चौदह दिन क्वारंटाइन करना होगा। जैसा कि आप लोगों को याद होगा कि सऊदी गवर्नमेंट ने जब पीसीआर क्वारंटाइन की शर्त जो है वो ख़त्म की थी तो उस वक्त ये भी ऐलान किया गया था कि जिन देशों पर सऊदी गवर्नमेंट ने फ़्लाइट की पाबंदी लगा रखी है उन देशों पर से फ़्लाइट की जो पाबंदी है वो ख़त्म कर दी है। लेकिन एक नई जानकारी आ रही है कि अभी भी तुर्की और लेबनान जैसे देशों पर जो पाबंदी है वो बरकरार है। इन देशों से जो लोग आएंगे उनको चौदह दिन का क्वारंटाइन करना होगा। इसके साथ दोस्तों अगली अपडेट ये है कि सऊदी अरब में जो तातमैन क्लिनिक है जो कि कोरोना वायरस को लेकर ओपन किया गया था, सऊदी गवर्नमेंट ने अब इसको भी बंद करने का फैसला लिया है। जी हाँ दोस्तों, जब सऊदी अरब के अंदर कोरोना वायरस आया था तो तातमैन क्लिनिक जो है वो सऊदी अरब में ओपन किया था किया गया था कोरोना वायरस को चेक करने के लिए। अब जो है इसको भी बंद करने का फैसला जो है वो लिया गया है, क्योंकि सऊदी अरब के अंदर कोरोना जो है वो बिल्कुल ही ख़त्म हो चुके हैं। यानी कि अब ना के बराबर सऊदी अरब में कोरोना केस निकल रहे हैं और कोरोना वायरस जो है वो सऊदी अरब में अब तकरीबन ख़त्म होने के कगार पर है। तो ऐसे में अब जो तातमैन क्लिनिक है उसको भी फ़िलहाल सऊदी गवर्नमेंट ने बंद करने का फ़ैसला जो है वो लिया है।
इसके साथ ही दोस्तों अगली अपडेट ये है कि खादिम हरमैन शरीफैन शाह सलमान बिन अब्दुल अजीज़ का रियाद के किंग फैसल स्पेशलिस्ट अस्पताल में मेडिकल टेस्ट जो है वो किया गया है। अपडेट के मुताबिक बताया यह गया है कि कोई भी घबराने की बात नहीं है, जो टेस्ट किया गया है उसका जो रिजल्ट आया है वो सही है, कोई भी घबराने की बात नहीं है। यहाँ पर इस हवाले से जानकारी नहीं दी गई कि आखिरकार टेस्ट जो है वो किस चीज़ का किया गया, क्या चीज़ें जो हैं दिक्कत थी, किस लिए मेडिकल टेस्ट जो है वो किया गया है, इस बारे में कोई भी जानकारी नहीं दी गई। यहाँ पर बताया गया है कि उनका मेडिकल टेस्ट जो है वो किया गया और वो पूरी तरीके से फिट बताए गए हैं और जिसके बाद उनको जो है वो हॉस्पिटल से घर जाने की परमिशन भी दे दी गई है। इसके साथ दोस्तों अगली अपडेट ये है कि सऊदी मिनिस्ट्री ऑफ इंटीरियर का कहना है कि मक्का मुकर्रमा में एक सऊदी शख्स ने अपनी तीन बेटियों की हत्या कर दी, जिसमें से एक की उम्र छः साल, एक की उम्र चार साल और एक की उम्र दो साल थी। इन लोगों का गला काट कर उसने इनको जान से मार दिया। मिनिस्ट्री ऑफ इंटीरियर ने कहा कि सऊदी नागरिक का नाम बदर बिन अली अल जहरानी है। अदालत में इल्ज़ाम साबित हो जाने पर इस सऊदी शहरी को भी मौत की सज़ा सुना दी गई, जिस पर आज जो है वो मक्का मुकर्रमा में इसकी भी इसका भी जो सर है वो कलम कर दिया गया है। तो ये दोस्तों आज की सऊदी अरब की कुछ बड़ी और इम्पोर्टेंट अपडेट जो आप लोगों के साथ शेयर की गई। तो उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। पसंद आई है, कुछ भी जानकारी आपको अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करके ज़रूर जाएं। चैनल पर दोस्तों नए हो तो चैनल को भी सब्सक्राइब जरूर कर लें, क्योंकि यहाँ पर आपको सऊदी अरब के हवाले से जो भी ताज़ा तरीन अपडेट, ताज़ा तरीन जानकारी होगी वो देखने को मिलती रहेगी। वीडियो देखने का बहुत बहुत शुक्रिया। अल्लाह हाफ़िज़।